Hello friends, welcome back to my YouTube channel J to Z kitchen. आज हम बनाने वाले हैं Egg Pulaw, या फिर आप इसे Egg biryani भी बोल सकते हैं। एग में हमने सबसे पहले जो है इस तरह से कट लगा लेना है। सारे एग में हमने इसी तरह से जो है कट लगा लेना है ताकि जो एग है उसके अंदर अच्छे से मसाला जाए। इसके साथ ही मैंने छोटे साइज के 250 ग्राम आलू लिए हैं, उसे भी मैंने बॉईल कर लिया है। इसमें हम सबसे पहले फूड कलर ऐड करेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद हमने लिया एक कढ़ाई और कढ़ाई में हम एक प्याज को पूरे अच्छे से फ्राई करके निकाल लेंगे। और फ्रेंड्स, हम इसी कढ़ाई में जो है बिरयानी बना के रेडी करने वाले हैं। इसके साथ ही हम आलू और अंडे को भी फ्राई करके निकाल लेंगे। इसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे होल स्पाइसेस, जिसमें मैंने लिए जीरा, लौंग, इलायची, दालचीनी का टुकड़ा, जावित्री, इन सबको हमने सौटे कर लिया। इसके बाद मैंने जो है 250 ग्राम प्याज लिया है, उसे मैंने अच्छे से भून लिया है। इसके बाद मैंने लिया है एक टमाटर, उसे मैंने जो है रफली चॉप कर लिया है और 4 हरी मिर्च, इसे मैंने बीच से कट, कट कर लिया है। अब इसे भी मैं इसमें ऐड कर ले रही हूँ। इसके साथ ही अब हम ऐड कर देंगे मसाला पाउडर। मैंने लिया है बिरयानी मसाला, नमक, कुटी हुई काली मिर्च, लाल मिर्ची, हल्दी और भुना हुआ जीरा। इन सबको जो है हमने अच्छे इन सबको अच्छे से चला लेंगे और इसे 1 मिनट सॉफ्ट कर लेंगे। इसके बाद मैंने लिया है 100 ग्राम दही, इसे भी हम इसमें ऐड कर लेंगे। दही को हम लो फ्लेम पे ऐड करेंगे ताकि जो दही हमारा वो फटे नहीं। अब इन सबको जो है हमने कवर करके 3 से 4 मिनट तक भून लेना है। इसे भूनने के लिए मैंने इसमें थोड़ा सा पानी भी ऐड किया है ताकि जो मसाला है वो अच्छे पक जाए। तो बस इसे हमने कवर करके कुक कर लेना है। फाइनली हमारा मसाला अच्छे से भून गया है। अब हम इसमें पानी ऐड कर देंगे। इसी कप से जो है मैंने 2 कप चावल लिया था, तो मैं 3 कप पानी ऐड कर रही हूँ। इसके साथ ही हम इसमें आलू को भी ऐड कर देंगे पानी के साथ ही, और इसे हमने जो है हाई फ्लेम पे एक बॉयल आने देंगे। जैसे ही बॉयल आ जाएगा हम इसमें चावलों को ऐड कर देंगे। चावलों को मैंने पहले से धोकर 15 मिनट के लिए सोक कर लिया था। इसे अच्छे से चला लेंगे और ऊपर से हमने जो है अंडे को रखकर इसे फिर से हाई फ्लेम पे हमने कुक करना है। जैसे ही एक बॉयल आएगा इसे हमने फ्लेम को जो है एकदम लो कर लेना है और इसे लो फ्लेम पे हमने 10 मिनट तक और कुक करना है। तो ये देखिए 10 मिनट के बाद जो है हमारा Anda biryani है वो अच्छे से कुक हो चुका है। इसके ऊपर से हमने जो है प्याज को फ्राई करके रखा था उसे ऐड कर देंगे और फाइन चॉप किया हुआ धनिया का पत्ता ऐड कर देंगे। इसके साथ ही हमने फूड कलर ऐड कर लेना है। 5 मिनट के लिए इसे दम लगा लेंगे और फाइनली अब हमारा जो बिरयानी है वो सर्व करने के लिए रेडी है। तो फ्रेंड्स, आप देखकर समझ ही गए होंगे कि हमारा जो Anda biryani है वो कितना परफेक्ट रेडी हुआ है।
हेलो फ्रेंड्स, मेरा ये रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं इसी तरह से एक और मज़ेदार सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें, अपनों का ख्याल रखें। बाय।